सब्सक्राइब नहीं करोगे तो मुझसे कैसे मिलोगे?
Hi everyone, welcome back my YouTube channel Vineeta Maurya Apni Rasoi. आज मैं आपके साथ दिवाली स्पेशल में एकदम अलग और अनोखी तरह की मिठाई की रेसिपी को लेकर आई हूँ। रेसिपी शुरू करने से पहले दोस्तों, मेरा आप सभी से निवेदन है, अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हों तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को भी प्रेस करिएगा। तो आइए देखते हैं इस मिठाई को हम कैसे बनाएंगे। इस अनोखी और अलग तरह की मिठाई को बनाने के लिए हमने यहाँ पर हाफ लीटर फुल क्रीम दूध ले रखा है। हम इसमें मिला देंगे custard powder vanilla flavour का। आप किसी भी फ्लेवर का custard pawdar ले सकते हैं। मार्केट में बहुत सारे फ्लेवर के custard pawdar आते हैं। ये मार्केट में आपको इजीली मिल जाएगा। आप इसे ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। ऑनलाइन परचेज करने का लिंक हमने दे दिया है वीडियो के लास्ट में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और ये हमने custard pawdar को दूध के साथ में अच्छे से मिला दिया है। टेस्ट के अकॉर्डिंग 200 ग्राम शुगर ऐड कर देंगे। इसे भी चलाते हुए दूध के साथ में मिला देंगे। जब आप custard pawdar को दूध में मिलाएं तो दूध ठंडा होना चाहिए, गर्म दूध में उसे मत मिलाइएगा, नहीं तो दूध में लम्स बन जाएंगे। इस बात का आप ध्यान रखिएगा। हमने शुगर को अच्छे से मिला दिया है दूध के साथ में। अब हम इसे गैस पर रख देंगे कुक होने के लिए। हम इसे मीडियम टू लो फ्लेम पर कंटिन्यू चलाते हुए पकाएंगे। हमने दूध में custard pawdar मिलाया था, इससे दूध बहुत ही तेज़ी से जमना शुरू हो जाता है। जब इसे हम गैस पर रखते हैं पकने के लिए, इसे हम कंटिन्यू चलाते हुए मीडियम टू लो फ्लेम पर पकाएंगे। हम इसे हाई फ्लेम पर नहीं पकाएंगे, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। और इसे हम चलाना भी नहीं बंद करेंगे। अगर इसे हम चलाना बंद कर देंगे तो मिक्सचर हमारा कढ़ाई के तले में लग सकता है और जल सकता है, तो मिठाई हमारी अच्छे से नहीं बन पाएगी। और ये मिक्सचर हमारा काफ़ी गाढ़ा हो गया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक अच्छे टेस्ट के लिए और शाइनिंग के लिए एक बड़ा चम्मच देसी घी। देसी घी डालने के बाद इसे हम चलाते हुए फिर से पकाएंगे मीडियम टू लो फ्लेम पर। इस मिठाई को बनाते समय हम घी को एक बार में पूरा नहीं डालेंगे, हम थोड़ा-थोड़ा करके कई बार में डालेंगे। जब हम घी को कई बार में डालते हैं तो मिठाई में बहुत बढ़िया टेस्ट और शाइनिंग आती है, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। और ये मिक्सचर हमारा काफ़ी गाढ़ा हो गया है। हम इसमें डाल देंगे फिर से एक बड़ा चम्मच घी। और घी को डालने के बाद इसे हम फिर से मीडियम टू लो फ्लेम पर कंटिन्यू चलाते हुए पकाएंगे। इस समय फेस्टिवल सीजन चल रहा है, तो आप इस मिठाई को घर में ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपकी मिठाई कैसी बनी। मिठाई के मिक्सचर को पकाते हुए मुझे पाँच मिनट से ज़्यादा हो गया है। हम इसमें फिर से ऐड कर दे रहे हैं दो बड़े चम्मच घी। और घी को डालने के बाद इसे हम मीडियम टू लो फ्लेम पर कंटिन्यू चलाते हुए पकाएंगे। ये मिठाई खाने में बहुत ही टेस्टी, हेल्दी और बनाने में भी बहुत ही आसान है। इस मिठाई की रेसिपी को इस दिवाली में आप ज़रूर ट्राई करिएगा घर में और इसकी फ़ोटो आप मेरे फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज पर शेयर कर सकते हैं। लिंक हमने दे दिया है वीडियो के लास्ट में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और मिठाई का मिक्सचर काफ़ी गाढ़ा हो गया है। हम इसमें फिर से ऐड कर देंगे एक बड़ा चम्मच घी और घी को डालने के बाद इसे हम चलाते हुए फिर से पका लेंगे। हमने इसमें टोटल पाँच बड़े चम्मच घी का इस्तेमाल किया है और ये मिक्सचर हमारा काफ़ी गाढ़ा हो गया है। अब ये मिठाई जमाने के लिए तैयार है। अब हम गैस को ऑफ़ कर देंगे और मिक्सचर को हम एक ट्रे में ट्रांसफ़र कर लेंगे। मिठाई के मिक्सचर को जमाने के लिए हमने यहाँ पर ये केक टिन लिया है। हमने इसे तेल से ग्रीस कर लिया था। आप इसे तेल या घी से किसी भी चीज़ से ग्रीस कर सकते हैं। अगर आपके पास इस तरह का केक टिन नहीं है तो आप यहाँ पर थाली, प्लेट या फिर किसी ट्रे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हम इसमें डाल देंगे अब कुछ कटे हुए काजू, बादाम और पिस्ता और इसके ऊपर से हम डाल देंगे मिठाई वाले मिक्सचर को। मिक्सचर को डालने के बाद इसे हम अच्छे से केक टिन में फैला देंगे एक सा करते हुए। मिठाई के मिक्सचर को डिब्बे में डालने के बाद हमने एक सा करते हुए फैला दिया है। अब इसे हम एक घंटे के लिए फ्रिज में रखेंगे सेट होने के लिए। आप इसे बाहर भी रख सकते हैं सेट होने के लिए। एक घंटे हो चुके हैं और ये मिठाई हमारी अच्छे से सेट हो गई है। अब हम नाइफ से इसके पीस काट लेंगे। हम इसे बर्फ़ी की तरह स्क्वायर शेप में काटेंगे। आप इसे किसी भी शेप में काट सकते हैं। ये बहुत ही ईजिली कट जाती है, इसे काटने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है। और ये देखिए मिठाई हमारी कितने बढ़िया से बन के तैयार हुई है। अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेंगे। हमने जो इसमें ड्राई फ्रूट्स डाले थे, इससे इसका टेक्सचर बहुत ही बढ़िया आया है। सो गाइस, इस टेस्टी और अनोखी मिठाई का ये वीडियो अगर आप सभी को पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ में ज़रूर शेयर करें और साथ ही कमेंट करके मुझे ये भी बताएँ कि आगे आप कौन सी नई रेसिपी देखना चाहेंगे।
और अपने एक्सपीरियंस मेरे कमेंट सेक्शन में शेयर करें। मैं फिर से मिलती हूँ इसी तरह से अपनी एक नई वीडियो के साथ। Thank you, bye bye.